नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ कुछ अपकमिंग आईपीओ के बारे में, जो टोटली देखा जाए अक्टूबर में जितने सारे आईपीओ आने वाला है उसी के बारे में यहाँ पे बात करने वाला हूँ। और इसमें से हर कोई कंपनीज के बारे में यहाँ पे दिखाऊंगा, जितने सारे कंपनीज का आईपीओ आने वाला है। तो पूरा डिटेल्स में देखना, क्योंकि इसमें से कौन सा कंपनी में आपको फोकस होना चाहिए, मतलब कौन सा आईपीओ के लिए आपको अभी से आ, मतलब स्टडी होना चाहिए, तो उसी के बारे में बात करने वाला हूँ। और पूरा डेटा आपको पूरा यहाँ पे निकल के मैं लेके आया हूँ, तो फुल डिटेल्स यहाँ पे दिखाऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखना। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information चाहिए तो इस चैनल में बने रहना। तो चलो देखते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले जो आईपीओ आने वाला है अक्टूबर में, अभी तक डेट अनाउंसमेंट किया गया है। तो जब आईपीओ आ जाएगा तब आपको मैं इस, इस सभी आईपीओ का अभी तक इशू साइज आ चुका है, फिर भी डेट कौन सा होगा उसका डेटा अभी तक नहीं आया है। जब डेटा पब्लिश हो जाएगा तो पूरा डिटेल्स मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा। सिर्फ आप आज देख लीजिए कौन सा कौन सा कंपनी का आईपीओ इस अक्टूबर में आने वाला है। तो सबसे पहले जो कंपनीज है उसके बारे में देख लीजिए। यहाँ पे देखिए एमक्यूर ऑफ जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है, तो एक टोटली फार्मास्यूटिकल कंपनी है, तो इसी का आईपीओ आने वाला है। तो हर कोई फार्मास्यूटिकल में तो कोविड के चक्कर में बहुत सारा अच्छा खासा फ़ायदा मिला, क्योंकि कोविड के सिचुएशन में जो कंपनी जो फार्मास्यूटिकल कभी नहीं चला था वो सेक्टर भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया। तो कोविड का सिचुएशन अभी तक ख़त्म नहीं हुआ, तो फ्यूचर में कितना दिन तक चलेगा उसका भी अभी तक अंदाज नहीं है। तो फार्मास्यूटिकल कोई भी कंपनी लिस्टिंग हो रहा है, मतलब मार्केट में आना चाहता है, तो उस वो भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। इसका डिटेल्स एक बार देख लीजिए। और ये जो डिटेल्स मैं आपको दिखाऊंगा टोटली पाँच जो फाइव पैसा है उसके ऊपर आप यहाँ जाकर खुद देख सकते हैं। मैं फाइव पैसे के ऊपर से इस डेटा आपको निकल के यहाँ दिखा रहा हूँ, तो आप खुद भी जाकर पाँच पैसा के वेबसाइट से जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एनसीओर जो फार्मास्यूटिकल है वो इसका टोटल जो मार्क आईपीओ आने वाला है वो 4500 करोड़ का आईपीओ आने वाला है, जिसमें फ्रेश इशू रहेगा 1100 रुपीज़ का, और जो ऑफर फॉर सेल रहेगा वो 3400 का ऑफर फॉर सेल रहेगा। तो इसी का डेटा यहाँ पे अवेलेबल है। बाकी जितने सारे डेटा अवेलेबल हो जाएगा इस कंपनी का, मैं उसके अलग से आपको वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो दूसरा जो कंपनी है वो नाइका है। नाइका आप सभी जानते हैं, एक दिग्गज मतलब कॉस्मेटिक्स का ऑनलाइन बिजनेस करते हैं। तो टोटली जो कॉस्मेटिक्स है, मतलब जितने सारे लेडीज़ और जेंट्स का जो कॉस्मेटिक्स लगते हैं टोटली इस कंपनी सेल करते हैं, वो भी ऑनलाइन में बहुत अच्छा खासा काम करते हैं इस कंपनी ने, और अच्छा खासा यहाँ पे डिस्काउंट से माल भी सेल करते हैं। तो इसी का आईपीओ आने वाला है, इसका भी डिटेल्स आप देख लीजिए। यहाँ पे नाइका का जो डिटेल्स है टोटल कुल मिलाकर देखा जाए फोर थाउजेंड करोड़ का टोटल IPO आने वाला है, जिसमें 552 करोड़ यहाँ पे टोटल इशू साइज यहाँ पे लेके लेके आ रहा है और टोटल ऑफर फॉर सेल रहेगा टोटल 3475 करोड़। तो देखा जाए यहाँ पे इशू साइज जो रहेगा वो 525 फ्रेश इशू और ऑफर फॉर सेल लिया जाएगा ऑफ 3475 करोड़। कुल मिलाकर 4000 करोड़ का टोटल IPO आने वाला है। तो ये था सेकंड IPO. और थर्ड जो IPO है उसके बारे में भी देख लीजिए, वो है मूवी क्विक। तो मूवी क्विक के बारे में आप बहुत बार सुन चुके हैं। मूवी क्विक बहुत अच्छा खासा एक ऐप से एक कंपनी है जिसका काम है आप रिचार्ज यहाँ से कर सकते हैं, जितने सारे रिचार्ज बिल पेमेंट करना है आप देख लीजिए, mobile, DTH, electricity, credit card, जितने सारे बिल्स है, आप इंश्योरेंस का बिल भी भर सकते हैं, गैस का भी बिल से भर सकते हैं, ब्रॉडबैंड कनेक्शन, लैंडलाइन कनेक्शन, जितने सारे कनेक्शन हैं और भी बहुत सारे फीचर्स है। तो आप कोई भी आ, मतलब कनेक्शन का बिल भरना चाहता है, म्यूचुअल फंड का पेमेंट करना चाहता है और बहुत सारे पेमेंट गेटवे से पेमेंट करना चाहते हैं, तो टोटली आप मूवी क्विक मतलब मूवी क्विक से आप पेमेंट कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैं कोई इसका प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, इसका भी IPO आने वाला है। इसका IPO का जो डेटा है आप एक बार देख लीजिए। मूवी क्विक का जो डेटा है टोटली यहाँ पे देखा जा रहा है 1900 करोड़, मतलब उतना अच्छा खासा IPO, मतलब उतना बड़ा IPO नहीं है, फिर भी देखिए 1900 करोड़ का IPO ले आने वाला है। टोटल फ्रेश इशू रहेगा 1500 करोड़ का और ऑफर फॉर सेल रहेगा 400 करोड़ का। तो इसके ऊपर भी आपको नजर रखना चाहिए। तो उसके बाद जो IPO आने वाला है वो है एक्सिगो। तो एक्सिगो आप सभी जानते हैं दिग्गज एक online ticket booking ticket booking का एक कंपनी है जो flight, train, buses, hotels and others sector में काम करते हैं। मतलब मान के चलिए आईआरसीटीसी जैसा ही एक कंपनी है। फिर भी देखिए इक्सिगो में आप आ, कोई भी टिकट खरीदारी करेंगे, मतलब ट्रेन के लिए कोई भी टिकट खरीदारी करेंगे तो आप इक्सिगो से तो ज़रूर खरीदारी कर सकते हैं, मगर वो टोटली आईआरसीटीसी से लिंक अप है, मतलब फ़ायदा ज़्यादातर आईआरसीटीसी को जाएगा। तो देखिए कंपनी का जो मेन बिजनेस है वो टोटल टिकट बुकिंग का बिजनेस है, ठीक है। तो इसके ऊपर भी आप नज़र रखना, ये कंपनी भी अच्छा खासा काम कर रहे हैं, तो कितना अच्छा खासा काम किया, इसका बैलेंस शीट क्या है, इसका परफॉर्मेंस कैसे रहेंगे, उसके बारे में मैं जब इसका IPO टोटली आ जाएगा, फाइनल डेट आ जाएगा, तब आपके सामने मैं डिस्कस करूंगा। तो इसका भी डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। एक्सिगो का जो परफॉर्मेंस है करीबन देखा जाए 1600 करोड़ का IPO ले आने वाला है, जिसमें फ्रेश इशू रहेगा 850 करोड़ और ऑफर फॉर सेल रहेगा 750 करोड़। तो इसके ऊपर भी आपको नजर रखना चाहिए, ये कंपनी भी खराब नहीं है। तो उसके बाद जो कंपनीज है वो है यहाँ पे देखिए रेडकेन। तो रेडकेन जो कंपनीज है यहाँ पे आप देख सकते हैं।
तो एक जो कंपनी है वो टोटली एक ट्रैवल एजेंसी कंपनी है, इसके ऊपर आपको ज़रूर नज़र रखना चाहिए। इस कंपनी भी ज़बरदस्त है। इस कंपनी के जो मेन काम है, जितने सारे कंट्रीज़ है, बहुत सारे कंट्रीज़ आप देख सकते हैं। यहाँ पे यूरोप कंट्री, अमेरिका, यहाँ पे देखिए अरब कंट्री पे भी मान लीजिए, तो बहुत सारे कंट्रीज़ के साथ काम करते हैं। मतलब जिस कंट्री से आप ट्रैवल बुकिंग कर, करना चाहते हैं तो इस कंपनी के साथ जा सकते हैं। तो इस कंपनी भी IPO ले आने वाला है इस अक्टूबर में, करीबन करीबन 1200 करोड़ रुपया का IPO आने वाला है, जिसमें 4 crore rupees totally offer for sale रहेगा, सॉरी फ्रेश इशू रहेगा और ऑफर फॉर सेल रहेगा 800 करोड़ रुपीज़। तो इस IPO के ऊपर भी आप जा सकते हैं। उसके बाद जो IPO की बात करना वो स्टार हेल्थ इंश्योरेंस, ये सबसे ज़बरदस्त एक कंपनी है। इस कंपनी के ऊपर IPO आपको ज़रूर नज़र रखना चाहिए, क्योंकि हेल्थ सेक्टर का, इंश्योरेंस सेक्टर का जितने जिस तरीके से परफॉर्मेंस अभी चल रहा है तो फ्यूचर में अच्छा खासा परफॉर्मेंस होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे इंडस्ट्रीज और बहुत सारे आ, अभी हेल्थ इंश्योरेंस करने के लिए बहुत सारे आ, काम कर रहे हैं, मतलब हेल्थ इंश्योरेंस बहुत सारे हो रहे हैं। तो इसी के चलते इसको भी IPO आने वाला है, करीबन 3000 करोड़ का IPO. इस कंपनी भी करीबन करीबन 2000 फ्रेश इशू ले आएगा और ऑफर फॉर सेल 1000 करोड़ का यहाँ पे ले आएगा। तो 2000 फ्रेश इशू जो ले आएगा तो उसमें से आपको अच्छा खासा फ़ायदा देखने को मिलेगा, क्योंकि फ्रेश इशू जो कंपनी के पास ही यहाँ पे जाते हैं। तो तो इसका वेबसाइट भी आप विजिट कर सकते हैं, मतलब टोटली हेल्थ सेक्टर से बिलोंग करता है, मतलब जितने सारे आप हेल्थ इंश्योरेंस लेना चाहते हैं तो इस स्टार हेल्थ के साथ भी आप जुड़ सकते हैं। और स्टार हेल्थ से ही ज़्यादातर यहाँ पे और भी बहुत सारे हेल्थ सेक्टर है, मैक्स हेल्थ हेल्थ सेक्टर है और बजाज का भी हेल्थ सेक्टर है, तो बहुत सारे हेल्थ सेक्टर के इंश्योरेंस, मतलब इंश्योरेंस का बहुत सारे सेक्टर है। तो ये भी एक इंश्योरेंस कंपनी है, वो टोटली हेल्थ इंश्योरेंस के ऊपर काम करते हैं। इसके ऊपर भी आपको नज़र रखना चाहिए, इसका IPO भी इस अक्टूबर में आने वाला है। तो उसके बाद जो IPO आने वाला है वो है यहाँ पे देखिए अरहन। तो अरहन एक कंपनी है जो टोटली आपको फाइनेंशियल डिपार्टमेंट में काम करने को देखने को मिल, मिलता है। मतलब जितने सारे रूरल एरिया में काम करते हैं कंपनी, यहाँ पे देखिए उसका जो प्रोडक्ट है आप, आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ज़्यादातर लोन देते हैं, यहाँ पे देखिए बाजार लोन और लोन्स फॉर मॉल्स फाइनेंस के लोन देते हैं, इंश्योरेंस के लिए को लोन देते हैं और सेकेंडरी लोन भी देते हैं। तो टोटली देखा जाए कंपनी लोन के लोन देने के लिए एक कंपनी से, तो इसके ऊपर भी IPO आने वाला है। तो यहाँ पे अरहन के लिए टोटल 1800 करोड़ का IPO आने वाला है, जिसमें 950 करोड़ फ्रेश इशू रहेगा और ऑफर फॉर सेल रहेगा 850 करोड़। तो इसके ऊपर भी आप एक बार नज़र रखना, जब IPO आ जाएगा तो इसके पूरे डिटेल्स में आपको बता दूंगा। तो उसके बाद जो IPO आने वाला है वो है यहाँ पे देखिए नॉर्दर्न एआरसी कैपिटल, ये भी एक IPO है, टोटल 1800 करोड़ का IPO आने वाला है, जिसमें 300 करोड़ फ्रेश इशू रहेगा और साथ ही साथ 1500 करोड़ ऑफर फॉर सेल रहेगा। ये जो कंपनी है इसके ऊपर भी आप स्टडी कर सकते हैं। ये भी एक कंपनी जो है, इस कंपनी के ऊपर भी आप स्टडी कर सकते हैं। उसके बाद जो IPO आने वाला है वो है, आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए उत्कर्ष स्मॉल बैंक या उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक, इसका IPO आने वाला है। इसका ब्रांड एम्बेसडर धोनी है। इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहा है। देखिए कोई भी कंपनी कोई भी आ, मतलब दिग्गज फिल्म स्टार और कोई भी क्रिकेटर को लेके एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं, फिर भी देखिए इस कंपनी का परफॉर्मेंस कैसे है उसके ऊपर डिपेंड करके आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। इसका भी IPO आने वाला है, आप इसका भी IPO आप देख सकते हैं करीबन करीबन 1350 करोड़ का IPO आने वाला है, जिसमें 700 करोड़ फेस इशू रहेगा और टोटल ऑफर फॉर सेल रहेगा 560 करोड़ रुपीज़। उसके बाद यहाँ पे और एक फाइनेंस डिपार्टमेंट का IPO आने वाला है, फिन केयर स्मॉल फाइनेंस बैंक। ये भी एक आ, मतलब देखा जाए एक फाइनेंस सेक्टर है, तो इसका भी देखिए 1330 करोड़ का IPO आने वाला है। मतलब ये दोनों IPO सेम सेम लग रहा है मुझे, और इसका भी फ्रेश इशू 1300 और इसका offer for sale three one thousand तक यहाँ पे रहने वाला है। तो ये भी कंपनी जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये कंपनी भी टोटल फाइनेंस सेक्टर से बिलोंग करते हैं। और साथ ही साथ उसके बाद जो कंपनी आपको दिखा रहा हूँ, देखिए ई ई एस ए एफ, तो E S F A A F A भी एक फाइनेंस सेक्टर बैंक है, तो मतलब फाइनेंस सेक्टर है, तो इसके ऊपर भी आपको नज़र रखना जरूरी है क्योंकि ये भी एक फाइनेंस सेक्टर से बिलोंग करते हैं। तो इसका भी IPO आने वाला है, तो इसके ऊपर भी आप स्टडी करके मतलब निवेश करने के लिए सोचिए। तो ये तीनों उत्कर्ष और यहाँ पे फाइनेंस फिन केयर और भी यहाँ पे और एक चीज़ है यहाँ पे ई एस ए एफ, ठीक है। तो ये तीनों फाइनेंस सेक्टर का IPO है। इस तीनों IPO जब आ जाएगा उसके बारे में मैं डेटा पूरा डिटेल्स में आपको दिखाऊंगा। तो उसके बाद जो IPO है वो एक सीमेंट कंपनी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए पीना सीमेंट कंपनी, इसके ऊपर भी IPO आने वाला है। तो जितने सीमेंट के ऊपर काम करते हैं, मतलब सीमेंट कंस्ट्रक्शन के सीमेंट के ऊपर काम करते हैं, तो इसी सीमेंट के ऊपर ज़्यादातर काम होते हैं। तो इसका भी IPO आने वाला है। तो इस कंपनी का जो IPO आने वाला है 1550 करोड़ का IPO है, जिसमें थर्ट तेरह सौ करोड़ का IPO ऑफर फॉर सेल रहेगा, सॉरी फ्रेश इशू रहेगा और 250 करोड़ ऑफर फॉर सेल रहेगा। और तो उसके बाद जो IPO है वो यहाँ पे देखिए स्टीलिंग पावर ट्रांसमिशन, मतलब टोटली पावर सेक्टर से बिलोंग करते हैं, तो इसका भी IPO आने वाला है। टोटली पावर सेक्टर से बिलोंग, मतलब आप एनटीपीसी पकड़ लीजिए, पावर ग्रिड पकड़ लीजिए, टाटा पावर पकड़ लीजिए, जिस तरीके से काम करते हैं, जिस सेक्टर में काम करते हैं उसी सेक्टर में इस कंपनी भी काम करते हैं। तो इसका भी IPO आने वाला है। इसके भी IPO आपको देखेंगे तो करीबन करीबन यहाँ पे 1250 करोड़ का IPO आने वाला है, जिसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं करीबन इसका डेटा अभी भी अवेलेबल नहीं है, कितना परसेंट फेस इशू रहेगा। तो उसके बाद जो IPO आने वाला है वो भी आप देख लीजिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं C M S, C M S एक यहाँ पे आपको टोटली हाँ, आप जितने सारे कैमरास होते हैं, जितने सारे सिक्योरिटीज़ है और एटीएम देखिए, यहाँ पे उसका बिजनेस देखिए, एटीएम कैश मैनेजमेंट और यहाँ पे देखिए रिटेल कैश मैनेजमेंट और कैश इन ट्रांसाइट और बैंकिंग, यहाँ पे देखिए ऑटोमेशन मतलब, और यहाँ पे और भी है, यहाँ पे क्रेडिट कार्ड के लिए भी काम करते हैं, मल्टी वेंडर के सॉफ्टवेयर के लिए काम करते हैं, रिमोट कंट्रोल का काम करते हैं, मतलब जो जितने सारे कैमरास है उसके ऊपर काम करते हैं और एटीएम के ऊपर काम करते हैं। तो ये भी कंपनी अच्छा खासा IPO ले आने वाला है, ये भी कंपनी अच्छा खासा है, इसके ऊपर भी आपको नजर रखना चाहिए। तो उसके बाद जो IPO है वो है यहाँ पे देखिए श्री, यहाँ पे देखिए बजरंग पावर मतलब कंपनी जो है, तो इसके ऊपर भी आपको नजर रखना चाहिए। टोटली ये स्टील कंपनी है, एक स्टील कंपनी से बिलोंग करते हैं, मतलब आप टाटा स्टील, जिंदल स्टील जिस तरीके से नाम सुनते हैं, जीएसडब्ल्यू स्टील, उसी तरीके से ये भी एक स्टील कंपनी है, तो इस स्टील कंपनी के ऊपर भी आपको नजर रखना चाहिए। तो स्टील और यहाँ पे देखिए स्टील के ऊपर काम करते हैं, पावर के ऊपर काम करते हैं, साथ ही साथ माइनिंग के ऊपर भी कंपनी काम करते हैं और तीनों सेक्टर में काम करते हैं। ज़्यादातर कंपनी स्टील के ऊपर काम करते हैं, तो स्टील सेक्टर के ऊपर भी आपको नजर रखना चाहिए। तो उसके बाद जो IPO आने वाला है वो है स्टार्ट्स। ये ज़बरदस्त IPO होने वाला है क्योंकि स्टार्ट्स आप सभी जानते हैं, आ, इंडिया की जितने सारे बाइकर्स हैं वो हेलमेट जितने सारे यूज़ करते हैं, ज़्यादातर स्टार्ट्स के यूज़ करते हैं। आप लो लेवल हेलमेट पकड़ लीजिए और हाई लेवल भी हेलमेट पकड़ लीजिए, उसमें आप स्टार्ट के हेलमेट ही देखेंगे। साथ ही साथ जितने सारे जैकेट्स है और बुलेट मतलब जो एयर कंडीशन जैकेट है बाइक के लिए, बाइक चलाने के लिए, तो टोटली यहाँ पे स्टार्ट से ही वो चीज़ आपको मिलते हैं। तो स्टार्ट के हेलमेट के बारे में आपको जरूर पता है, तो इसका IPO भी आने वाला है, इसके ऊपर भी आपको नजर रखना चाहिए। उसके बाद जो लास्ट IPO यहाँ पे बताऊंगा, यहाँ पे देखिए सीरम का जो प्रॉपर्टीज़ का जो IPO आने वाला है वो टोटली कंस्ट्रक्शन के ऊपर काम करता है, रियलिस्टिक के ऊपर काम करते हैं, मतलब जितने सारे कंस्ट्रक्शन और रियलिटी सेक्टर में इस कंपनी काम करते हैं। इस कंपनी के ऊपर भी आप मतलब स्टडी कर सकते हैं, इस कंपनी भी आ, किस तरीके से रियलिटी सेक्टर में काम कर रहे हैं, इसका परफॉर्मेंस क्या है, तो इसके सारे डिटेल्स मैं आपको दिखा दूंगा। तो वीडियो को अभी मैं ख़त्म करना चाहता हूँ क्योंकि जितने सारे IPO है मैं सारे IPO इस अक्टूबर में आएंगे। तो जब IPO आ जाएंगे तो पूरा डिटेल्स और उनका फाइनेंशियल डिटेल्स और उनका परफॉर्मेंस अलग-अलग करके मैं दिखा दूंगा। आशा करता हूँ पूरा डिटेल्स आपको जानकारी मिल चुका होगा। तो मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना, और आप सारा डेटा डेटा आप पाँच पैसा के वेबसाइट में जाकर भी यहाँ पे देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले स्टॉक अगले न्यूज़ लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।